प्रिय छात्रों, आज हम आपकी पाठ्यपुस्तक में संकलित कविता कृषक गान का अध्ययन करेंगे। कृषक गान अर्थात हमारे देश के जो किसान हैं, उनके सम्मान में, उनके आदर में गाया जाने वाला गीत। इस तरह से इस कविता का यह शीर्षक दिया गया है, कृषक गान। इस कविता के रचनाकार श्री दिनेश भारद्वाज जी हैं। दिनेश भारद्वाज जी का जन्म सन 1943 में मुरैना, मध्य प्रदेश में हुआ। इनकी रचनाएँ ज़मीन से जुड़ी रहती हैं। इनकी रचनाओं में अपने देश की मिट्टी की सुगंध आती है। इनके द्वारा रचित कहानियाँ, कविताएँ पत्र पत्रिकाओं की शोभा बढ़ाती रहती हैं। इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं जन्म और ज़िंदगी, तृष्णा से तृप्ति तक, एकात्म। इनमें दो कविता संग्रह और एक दोहा संग्रह है। छात्रों, कृषक गान कविता एक गीत है। इस गीत में कवि ने कृषक के जीवन की दयनीय दशा का वर्णन किया है। इस गीत के माध्यम से कवि हमारे देश के अन्नदाता कृषक की दुर्दशा का वर्णन करते हुए संसार में उसके महत्व और सम्मान को पुनः स्थापित करना चाहता है। इस कविता का उद्देश्य कृषक द्वारा किए गए कठोर परिश्रम के महत्व को समझाना, उसके द्वारा परिश्रम से उगाए गए अन्न की कीमत को समझाना, उसके प्रति हमेशा सम्मान की सम्मान की भावना जागृत करना है। छात्रों, कविता आरंभ करने से पूर्व हम इस कविता में आए कुछ विशेष शब्दों का अर्थ जान लेते हैं। उसके बाद कविता का एक एक पद पढ़कर हम उसका भावार्थ और सरलार्थ समझने का प्रयास करेंगे। कविता में आए विशेष शब्द हैं अभिमान, जिसका अर्थ है गर्व, मधुमास, जिसका अर्थ है वसंत ऋतु, सृजक, जिसका अर्थ है रचना करने वाला, सर्जक, मनुजता, मनुष्यता, आह्वान, पुकारना, उर्वरा, उपजाऊ भूमि, ऊसर, बंजर भूमि, क्षीण, कमज़ोर, दीनता, दयनीय अवस्था या गरीबी, ध्वज, झंडा, नीड़, घोंसला, पतझड़, वह ऋतु जिसमें वृक्षों के पत्ते गिर जाते हैं। यहाँ पर पतझड़ जो है वह दुख, संघर्ष के संदर्भ में प्रयुक्त किया गया है। पालित, पाला हुआ, संतोष, संतुष्टि, सृष्टि अर्थात संसार। छात्रों, अब हम इस कविता के एक एक पद को पढ़कर उसका भावार्थ और सरल अर्थ समझने का प्रयास करेंगे। इसमें पहला पद है, हाथ में संतोष की तलवार ले जो उड़ रहा है। उड़ने का अर्थ है जो उत्साह से, जोश से भरा हो। किन स्थितियों में? जबकि उसकी ज़िंदगी, उसका जीवन कठोर श्रम करने के बावजूद संघर्षों से भरा है।
कमियों से भरा है, रिक्तताओं से भरा है। ऐसे में जहाँ उसे जीवन भर आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है, उसकी इच्छाएँ कभी पूरी नहीं हो पाती। बार बार उसे अपनी इच्छाओं का गला घोंटना पड़ता है, मन महसूस कर रह जाना पड़ता है। फिर भी कहते हैं कि वह संतोष की तलवार लिए उड़ रहा है। उसके मन में अद्भुत तृप्ति है, संतोष का भाव है। इन कमियों से वह विचलित नहीं होता है और जोश और उत्साह से भरा हुआ अपने कर्तव्य में लगा है। जगत में मधुमास, क्या कहते हैं? सारे संसार में वह अपने श्रम से, परिश्रम से मधुमास अर्थात वसंत वसंत सुख का परिचायक है, अच्छे दिनों का परिचायक है कि वह अपने कठोर परिश्रम से दुनिया में, लोगों के जीवन में सुख और आनंद का सृजन करता है, पर उसके जीवन में हमेशा पतझड़ बना रहता है, अर्थात संघर्ष रहता है, परेशानियाँ रहती हैं, अभाव बना रहता है, तंगी बनी रहती है। दीनता अभिमान जिसका, जो अपनी दीनता पर भी अभिमान करता है, दीन होकर भी वह किसी के सामने हाथ नहीं फैलाता, उसे अपनी दीनता पर भी गर्व है। ऐसे किसान का कवि कहते हैं, मान कर लूँ। ऐसे संतोषी, ऐसे कर्मठ, ऐसे कर्मयोगी किसान पर कवि कहते मुझे मान है, अभिमान है, उस कृषक का गान कर लूँ। ऐसे कर्मयोगी, संतोषी कृषक का कवि कहते हैं, मैं गान करना चाहता हूँ, गुणगान करना चाहता हूँ, प्रशस्ति करना चाहता हूँ। ऐसा किसान हमारे लिए श्रद्धेय है, सम्मानित है।
दूसरा पद है, चूस कर श्रम रक्त जिसका जगत में मधुरस बनाया। मधुरस अर्थात आनंद की अनुभूति, आनंदपूर्ण वातावरण। एक सी जिसको बनाई सृजक ने भी धूप छाया। सृजक अर्थात सृजनकर्ता, सर्जक, रचनाकार, निर्माता। संसार का सृजक कौन है? परमात्मा, परम पिता, परमेश्वर। मनुजता के ध्वज तले, मनुजता के ध्वज तले अर्थात मानवता की भावना से पूर्ण होकर, मानवता की भावना को ध्यान में रखकर उसका आह्वान आह्वान उसका आज कर लूँ, उस Krushak Ka Gaan कर लूँ। कवि किसानों के बारे में, हमारे देश के कृषकों के बारे में कहते हैं कि कृषक दिन रात खेतों में काम करता है, अपने रक्त को, खून को पसीने के रूप में बहाता है, अर्थात अपने खेतों में कठोर श्रम करता है और उसके श्रम से ही दुनिया में, जगत में, संसार में मधुरस बनता है, अर्थात सबके जीवन में आनंद आता है, आनंद की सृष्टि होती है, सब सुख और आनंद का जीवन जीते हैं। एक सी जिसको बनाई सृजक ने भी धूप छाया। ऐसे किसान के लिए ईश्वर की बनाई इस सृष्टि में उसके लिए धूप छाया दोनों एक सी हैं। धूप और छाया सुख और दुख के प्रतीक हैं। कहने का अर्थ ये है कि उसके जीवन में न कभी दुख की उसे अनुभूति होती है, न सुख की अनुभूति होती है। उसका जीवन तो सदैव संघर्षों में, कष्टों में, तंगी में व्यतीत होता है। इसलिए चाहे धूप हो, चाहे छाया हो, मौसम कैसा भी हो, मौसम में कैसा भी बदलाव आए, मौसम में बदलाव, धूप छाया का भाव ऐसा लीजिए कि संसार में कितनी भी प्रगति हो, कितना भी विकास हो, कितनी भी उन्नति हो, पर किसान के जीवन में कभी उसकी दशा में, उसकी स्थिति में परिवर्तन नहीं होता। हमेशा वह जन्म से लेकर मृत्यु तक पीढ़ी दर पीढ़ी संघर्षों में, कठिनाइयों में, तंगी में जीवन व्यतीत करता, अपने कर्म में लगा रहता है। कवि कहते हैं कि मनुष्यता की भावना के कारण, मनुष्य होने के नाते आज हमें जो मनुष्यता की भावना शेष है, उसलिए उस भाव से प्रेरित होकर मैं उस किसान का आह्वान करना चाहता हूँ। ऐसे कर्मयोगी किसान का मैं बार बार गान करना चाहता हूँ, नमन करना चाहता हूँ, वंदन करना चाहता हूँ। तीसरा पद देखिए, विश्व का पालक बना जो अमर उसको कर रहा है, किंतु अपने पालितों के पद दलित हो मर रहा है। आज उससे कर मिला, कर अर्थात हाथ, कर मिला, हाथ मिला, हाथ मिलाकर अर्थात उसे साथ लेकर, उसे सहयोग देकर नव सृष्टि का निर्माण कर लूं, उस कृषक का गान कर लूं। पालक, पालक अर्थात पालन करने वाला। किसान को क्या कहा गया है? विश्व का पालक, अन्नदाता, क्योंकि उसके द्वारा, उसके श्रम से उत्पन्न किए गए अन्न से सारे संसार के लोगों का पेट भरता है। इसलिए किसान को क्या कहा गया है? विश्व का पालक, अमर, सारे संसार को अमर बनाए है, जीवन देता है, मरने नहीं देता।
अन्यथा आप विचार करें कि यदि भोजन न मिले तो हम कब तक, कितने दिनों तक जीवित रहेंगे? भोजन के अभाव में मर जाएँगे। किंतु अपने पालितों के पर बताएँ कि दुनिया लोग इतने स्वार्थी हैं, इतने मतलबी हैं कि जो किसान अपने कठोर श्रम से भूखे पेट तमाम कष्टों को सहते हुए अन्न उगाता है, पैदा करता है, पेट भरता है लोगों का, पालन करता है, उसी किसान का लोगों द्वारा शोषण किया जा रहा है, पद दलित पैरों से कुचला जा रहा है, पद दलित हो मर रहा है। आज उससे कर मिला नव सृष्टि का निर्माण कर लूँ। कहते हैं कि आज उससे हाथ मिलाकर नव सृष्टि, नव मतलब नई सृष्टि मतलब दुनिया, संसार का निर्माण कर लूँ। मैं एक ऐसी दुनिया, ऐसी नई दुनिया, नया समाज बनाना चाहता हूँ जिसमें किसानों का मान हो, सम्मान हो, आदर मिले, प्रतिष्ठा मिले, उनका शोषण रुके, उस Krushak Ka Gaan कर लूँ। क्षीण निज बलहीन तन को, क्षीण अर्थात दुर्बल, कमजोर, निज अपने, बलहीन इसमें बल न हो अर्थात दुर्बल, तन शरीर को, पत्तियों से पालता जो। बताया कि किसानों की हालत इतनी दीन है, दयनीय है कि उन्हें अपनी बेसिक आवश्यकताएँ, प्राथमिक आवश्यकताएँ, मूलभूत आवश्यकताएँ पूरी करने का भी उनके पास साधन होता नहीं है। जो हमारी मूलभूत आवश्यकताएँ हैं, ज़रूरतें हैं, रोटी, कपड़ा और मकान, जीवन भर कठोर श्रम करके भी किसानों को ये चीज़ें प्राप्त नहीं हो पाती हैं। न उन्हें भरपेट ढंग का अन्न प्राप्त होता है, न शरीर ढकने के लिए वस्त्र प्राप्त होता है और न ही सिर छुपाने के लिए उनके पास पर्याप्त स्थान होता है।
इसलिए कहा गया है, क्षीण हिज, क्षीण निज बलहीन तन को पत्तियों से पालता जो। कृषक को जीवन में पर्याप्त सुविधाएँ नहीं मिल पाती। पर्याप्त मतलब आवश्यक जो भी सुविधा है, सभी सुविधाओं से वह वंचित रहता है। उसे अपने दुर्बल क्षीण शरीर को ढकने के लिए कपड़े तक प्राप्त नहीं हो पाते हैं। वह पत्तों से अपना तन ढकने को मजबूर होता है। ऐसी दीनहीन दयनीय दशा किसानों की होती है। कृषक ऊसरों को लिखा है। क्या लिखा है? दूसरी पंक्ति, ऊसरों को। ऊसर अर्थात बंजर जमीन, ऐसी जमीन जहां कुछ भी पैदा न हो, खून से निज, अपने खून से अर्थात अपने कठोर परिश्रम से जीतोड़ मेहनत करके उसे क्या बना देता है? उपजाऊ, उर्वरा कर डालता, अर्थात उपजाऊ बना देता है। ऐसे कर्मयोगी, कर्मठ, परिश्रमी धर्म पुरुष किसान के लिए कवि क्या कहता है? छोड़ सारे सुर असुर, सुर असुर अर्थात देवता और राक्षस, सुर मतलब देवता, असुर मतलब राक्षस। तमाम लोग बताए कि जो देवी देवताओं की पूजा करते हैं, मेरे लिए ऐसा कर्मयोगी धर्म पुरुष किसान क्या है? उन देवी देवताओं से भी आदरणीय है, पूज्य है। मैं उन देवी देवताओं के स्थान पर उस कृषक का ध्यान करना चाहता हूँ। ध्यान अर्थात मन में वंदनीय भाव लेकर के उसकी स्तुति करना चाहता हूँ। उसी के जीवन को बेहतर बनाने के लिए मैं प्रयास करना चाहता हूँ, उसकी जीवन में सुधार लाना चाहता हूँ, जिससे कि इतना कठोर श्रम करने के बाद भी उसे अभाव में, कमियों में, तंगी में अपना जीवन न गुजारना पड़े। यह कवि की ही बात नहीं है, यह हम सबका कर्तव्य बनता है कि जिसके श्रम से, जिसकी कृपा से हमारा पेट भरता है, हम भी उसके लिए कुछ सोचें, कुछ करें, जिससे हम उसके ऋण से मुक्त हो सकें। अंतिम पद देखिए, यंत्रवत जीवित बना जो। यंत्रवत अर्थात मशीन जैसा, यंत्र के समान।
मांगते अधिकार सारे। सदियाँ बीत गई हैं, किसान अपने अधिकारों के लिए संघर्ष कर रहे हैं, पर कोई उनको अधिकारों को देने के लिए तैयार नहीं है, जिसके कारण उनकी अवस्था दीनहीन दयनीय बनी हुई है। रो रही पीड़ित मनुष्यता किसानों की दीनहीन दयनीय दशा देखकर मनुष्यता मानवता रो रही है। आज अपनी जीत हारे मनुष्यता जीत कर भी हार गई है। जीत इसलिए गई है कि आज समाज में मनुष्य की स्थिति में बदलाव आया है, बहुतों की स्थिति सुधरी है, अच्छी बनी है, मानव जाति का विकास हो रहा है, उन्नति हो रही है, सबके जीवन में खुशहाली आ रही है। तमाम सामाजिक विसंगतियां, तमाम सामाजिक दोष समाज से दूर हुए हैं। पर ऐसी स्थितियों में किसान की के संबंध में देखें तो मनुष्यता हार गई है। क्यों कि हम मनुष्यों की दृष्टि कभी भी किसानों की दीनहीन दयनीय दशा की ओर जाती नहीं है। जीवन भर पीढ़ी दर पीढ़ी संघर्ष करके भी, कठोर श्रम करके भी किसानों की स्थिति में कोई बदलाव आया नहीं है। ऐसे किसानों के लिए कवि क्या कहते हैं, जोड़कर कण कण उसी के। मैं कवि कहते कि मैं ऐसे किसानों के श्रम से पैदा किए गए, उत्पन्न किए गए कण कण को जोड़कर एक ऐसे नीड़ का निर्माण करना चाहता हूँ जहाँ वह अपना जीवन सुख से व्यतीत कर सके। यहाँ पर जोड़कर कण कण इस भाव में इसका अर्थ लीजिए कि कवि का देश के, दुनिया के, संसार के लोगों से यह आह्वान है कि वे अपने हिस्से में से थोड़ा सा कण कण, थोड़ी थोड़ी सहयोग राशि किसानों के लिए यदि निकालें, थोड़ा सा त्याग करें तो निश्चित रूप से किसानों को अच्छा जीवन दिया जा सकता है, उनकी स्थिति को बदला जा सकता है। किसान जिस तरह से अपना कर्तव्य कर रहा है हमारा पेट भरने के लिए, हमारा कर्तव्य है उसके लिए कि हम थोड़ा सा अपने सुख का अंश जो है उसके लिए थोड़ा सा न्यौछावर करें, त्याग करें, उसका बलिदान करें और हमारे थोड़े से प्रयास से निश्चित रूप से उसका जीवन बदल सकता है। कविता का भावार्थ देखिए क्या लिखा है, यंत्रवत जीव जीवित बना जो। कृषक एक जीवित मशीन के समान है। मशीन के समान क्यों? कि वह जिस तरह से मशीन जो होती है दिन रात निरंतर अपने कार्य में लगी रहती है, उसी तरह से हमारा किसान भी दिन रात अपने कर्म में, अपने कार्य में लगा हुआ रहता है। वह बिना अपने अधिकार पाए मशीन की तरह पूरा जीवन काम करता रहता है। सृष्टि के इस पालक की दुर्दशा देखकर मानवता, मनुष्यता रो रही है। मैं कण कण जोड़कर, कण कण जोड़कर अर्थात समाज के सहयोग से किसान के लिए, ऐसे व्यक्ति के लिए, ऐसे कर्मयोगी के लिए जो अपना संपूर्ण जीवन दूसरों को न्यौछावर कर देता है, के लिए नीड़ का निर्माण करना चाहता हूँ, ताकि वह भी अपना जीवन सुख आराम से व्यतीत कर सके। उस Krushak Ka Gaan कर लूँ कि जो कृषक एक कर्मयोगी की भांति, एक धर्म पुरुष की भांति पूरी ईमानदारी से, पूरे परिश्रम से अपने कर्म में निरंतर रत रहता है, लगा रहता है, अपने कठोर श्रम से हमारा पेट भरता है, हमें जीवन देता है, हमें अमर बनाता है, हमारा पालन पोषण करता है। ऐसे किसान के प्रति कवि कह रहे हैं कि मैं उसका गान करना चाहता हूँ, उसका प्रशस्ति गान करना चाहता हूँ, उसकी वंदना करना चाहता हूँ।
तो छात्रों, हम सबको किसानों के प्रति, अपने अन्नदाता के प्रति ऐसा ही आदर, मान, सम्मान का भाव रखना चाहिए। तभी हम उनके द्वारा उपलब्ध कराए गए जो अन्न खा करके पुष्ट बनते हैं, सबल बनते हैं, उसका ऋण हम चुका सकेंगे, ऋण मुक्त हो सकेंगे। तो इस तरह से छात्रों, यह कविता यहीं पर पूरी होती है और आशा है कि आपने इस कविता का भाव, सरलार्थ और भावार्थ ठीक तरह से समझ लिया होगा। धन्यवाद।